इन पत्रकारों के साथ जो अन्याय हुआ है इसके उपर आपका ध्यान जाना चाहिए और कड़ी से कड़ी कारवाई बाउंसर और डाक्टर के खिलाप होनी चाहिए सान्सरजीच के छेत्र में जिस तरह से पहले बाउंसरों द्वारा दूसरे दिन प्रसा उनके ब्याच्चू के प्रसासनिक लोगों के द्वारा हमला किया गया यह संदेश हमारे देश के लिए अच्चा नहीं है लोगतर के चौते स्थम को कहीं भी कोई जाने से नहीं रोकता अगर डाक्टरों का वहाँ पर धरना चल रहा था अगर पत्रकार भाई वहाँ गए तो किसी के प्राइवेट बाउंसरों को चिस तरह की हरकत की है यह हरकत मुझे लगता है बिना डाक्टर साहब के सह के नहीं हो सकती है और उस हरकत में पत्रकार के साथ जिस तरह हमला हुआ उसकी चैन गई और सम्मान गया उस पर एफ यार होने के बाद अभी तक कारवाई नहीं हुई मैं प्रसासन से मांग करता हूं कि तदकाल ऐसे बाउंसरों को गिपतार किया जाए ताकि चौते स्थम की सम्मान और उनकी लेकनी का जो लोगों में भरोसा है वो बना रहे और किसी तरह का सासन प्रसासन पे आरोप न लग पाए क्योंकि यह बहुत बड़ा मामला है कि खुले याम बाउंसरों ने जिस तरह से गुस के मारा यह अच्छी बात नहीं हमारे देश के मुकिया मानने योगीनात आदित जी जो बाबा के नाम से प्रसिद्ध है और देश के इस समय ब्रांड अमिजडर हैं उनकों ने साप कहा हुआ है कि गरीबों को अपतकार बंदों के साथ किसी भी तरह का कोई अन्याय नहीं होना चाहिए पर उसके बाद माननी सांसर जीच के छेत्र में जिस तरह से पहले बाउंसरों द्वारा दूसरे दिन उनके ब्याचू के प्रसासनिक लोगों के द्वारा हमला किया गया यह संदेश हमारे देश के लिए अच्चा नहीं है प्रसासन के लिए अच्चा नहीं है इस पर सासन की नजर होनी चाहिए और सक से सक कारवाई होनी चाहिए ताकि भविस में कोई भी इस तरह की हरकत पत्रकार भाईयों के साथ ना कर सके मुख्यमंत्री जी से हम लोगों का यही गुवार है कि आप सब को सुलक्चा देते हैं सबका ध्यान रखते हैं आपके रहते कोई अन्याए नहीं होगा ना हुआ है तो इन पत्रकारों के साथ तो अन्याए हमाओए इसके उपर आपका ध्यान जाना चाहिए और कड़ी से प्रवाई बाउंसर और डाक्टर के खिलाब होनी चाहिए प्रसासन को भी जवाब देना चाहिए, खुल्पतिस आपको भी देना चाहिए, सब को जवाब देना चाहिए, मौन होने से किसी चीज़ का हल लई होता है वो फिर चिंगारी सुलक्ती रहती है और पत्रकारों के मन में एक पीडा रह जाएगी तो इसलिए कुलपती साब से भी हम अन्रोध करते हैं कि गलत हुआ है तो उसका विरोध करें और उसके कारवाई में इनका साथ दे मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है कोवित के समय जिस तरह से सरकार ने अब प्रसासन ने साथ दिया मुझे लगता है कि अब उसी तरह की विमारी ये फिर फैली है भले इसका नाम दूसरा हो लेकिन हर घर में एक लोग दो लोग चार लोग बुकार से डेंगू से कमर दरत पैर दरत जोड दरत अउल्टी टटी से परिसान है तो प्रसासन को इस समय एक्टिव हो जाना चाहिए और घर घर लोगों को लगा के दवाईयों को देखना चाहिए जाज को देखना चाहिए और जो भी सुविधा है वो दे सके वो पूरी करनी चाहिए क्योंकि मेरे मुख मंत्री जी की मंसा साफ है कि हर इंसान को सुरक्षा मिलनी चाहिए उनको सिक्षा मिलनी चाहिए उनके इलाज के प्रती हम तयार है उनके अवास के प्रती तयार है तो लोगों की मौत ना हो, लोग परिसान ना हो, लोग अपने रोजी रोटी से तरस्त ना हो.